नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में सैरोल सर के साथ। दोस्तों दोस्तों आपको पता है करंट अफेयर्स की वीडियो की सीरीज़ चल रही है और इस वीडियो की सीरीज़ के क्रम में ये ग्यारहवां वीडियो है करंट अफेयर्स का। और दोस्तों ये 2022 की जो है करंट अफेयर्स कंप्लीट की जा रही है। इसके बाद ही जो नेक्स्ट वीडियो आने शुरू हो जाएंगे वो 2023 की करंट अफेयर्स से संबंधित शुरू हो जाएंगे और ये आपके पूरी वर्ष भर आपकी 2023 की करंट अफेयर्स जो है वो कंप्लीट कराती रहे जी करा दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आप जो है शुरू से अंत तक बने रहिए और एक एक क्वेश्चन का लाभ उठाइए। एक एक क्वेश्चन जो है आपके आगे आगे आने वाले एग्जाम में जो है एकदम आप ये समझ लीजिए कि रामबाण साबित होने वाला है दोस्तों। चलिए दोस्तों पहले क्वेश्चन को चलते हैं। चलिए, किस राज्य ने राज्यों को गोद लेने के लिए पुण्य कोटि दत्तू योजना पोर्टल लॉन्च किया है? दोस्तों ये जो है किस किसके लिए लॉन्च किया गया है? गायों को गोद लेने के लिए। कौन सा? पुण्य कोटि दत्तू योजना। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, इसमें आप गैस करिएगा दोस्तों। चलिए मैं आपको बता दे बताना चाहूँगा ये कौन सा है आपका? कर्नाटक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में खबरों में रही गिंडी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? <laughs> दोस्तों दोस्तों ये जो है गिंडी राष्ट्रीय उद्यान जो है वो है क्या? सबसे पहले मैं बता दूं, इसमें पहला जो है शहरी पशु बचाव केंद्र स्थापित किया गया है। कौन सा? शहरी पशु बचाव केंद्र पहला, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और दोस्तों ये कहाँ है? चेन्नई में है। कहाँ है? चेन्नई में है। चेन्नई आप समझ गए होंगे कहाँ है, तमिलनाडु में। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। हाल ही में खबरों में रहा कुकरैल वन क्षेत्र किस राज्य केंद्र शासित राज्य प्रदेश में स्थित है? देखिए दोस्तों ये कुकरैल वन क्षेत्र जो है वो कहाँ स्थित है, मैं आपको बताना चाहूँगा। ये जो कुकरैल वन क्षेत्र है वो इम्पोर्टेंट क्यों हो जाता है? इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि यहाँ पर नाइट सफारी नाइट सफारी बनने जा रही है। और आपको पता है नाइट सफारी कहाँ बनने जा रही है? लखनऊ में। लखनऊ यानी कि उत्तर प्रदेश। और ये कौन सा जो है वन क्षेत्र है? कुकरैल वन क्षेत्र। इसलिए ये अब आपका इम्पोर्टेंट हो जाता है एग्जाम की दृष्टि से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अनंग ताल झील जिसे राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया गया था, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? दोस्तों ये अनंग ताल झील जो है इसमें ये है क्यों खास क्यों है? इसलिए क्योंकि संस्कृति मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया गया इसे। काहे का? राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया गया। और इसे किसके द्वारा घोषित किया जाता है? संस्कृति मंत्रालय द्वारा। संस्कृति मंत्रालय द्वारा किया जाता है ये। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ, बताना चाहूँगा कि ये कब का है? 1860 ईस्वी का है, 1860 ईस्वी का ये है। तो ये दोस्तों कहाँ है आपका? नई दिल्ली में। चलिए अगले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। भारत के पहले स्वदेशी विमान वाहक का नाम क्या है? देखिए स्वदेशी है और विमान वाहक है, यानी विमानों को ले जाने वाला ये वाहक है। तो दोस्तों ये कौन सा है आपका? विक्रांत। दोस्तों 2000 इसका जो समुद्री परीक्षण शुरू हुआ था, इसका जो समुद्री परीक्षण शुरू हुआ था वो हुआ था आपका 2021 में शुरू हुआ था। और इसे जो है पहली बार जो लॉन्च किया गया था वो कब किया गया था? पहली बार लॉन्च किया गया था ये 2013 में। ये पहली बार इसे 2013 में लॉन्च किया गया था और इसका समुद्री परीक्षण जो है वो 2021 में शुरू हुआ और उसके बाद फाइनली रूप से इसे जो है लॉन्च कर दिया गया। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। एनसीआरबी की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में देशद्रोह के सबसे अधिक मामले दर्ज किए गए? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए काय के मामले, देशद्रोह के। देशद्रोह आपकी जो आईपीसी है, जिसे बोलते हैं Indian penal code 1860, Indian penal code की धारा 124 ए के तहत जो है राजद्रोह का मुकदमा चलाया जाता है। ये राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा जो है इसके रिपोर्ट जारी की जाती है। और इसमें जो है आपको बताना चाहूँगा आंध्र प्रदेश सबसे मामले किसमें पाए गए? आंध्र प्रदेश में। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। बोगी बाल, बोगीबील जो समाचारों में था किस राज्य में स्थित है? बोगीबील समाचारों में क्यों था? देखिए मैं दोस्तों आप बताना चाहूँगा कि यहाँ 400 किलोमीटर से अधिक, मतलब भारत की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा 2023 में शुरू होगी। ये कौन सी होगी? भारत की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा, यानी कि सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा ये शुरू होगी। और कहाँ से होगी ये? बोगीबील, बोगीबील, बोगीबील ये कहाँ है? वाराणसी से शुरू होगी और ये आपकी जाएगी, मतलब वाराणसी से बोगीबील, वाराणसी से ये आपका मतलब वाराणसी से बोगीबील तक जाएगी। ये बोगीबील जो है असम में है और वाराणसी से शुरू होगी ये। और दोस्तों ये आपकी असम में है, तो अब आप समझ गए होंगे कि ये कहाँ पर है इसका ऑप्शन, असम में। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। मतलब ये गंगा और जो गंगा और ब्रह्मपुत्र जो नदी है, है ना, उसको जोड़ेगी। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। किस देश ने चंद्रमा पर चेंज साइट बाई नामक लूनर क्रिस्टल की खोज की है? देखिए चेंज साइट बाई नामक लूनर जो है वो ऐसा है, ये क्या होता है, ज्वालामुखी के मलबे से नए क्रिस्टल निकलता है। ज्वालामुखी के कैसे, ज्वालामुखी के मलबे से ये क्रिस्टल निकलता है और इसको जो है खोजा है वो किसने खोजा है दोस्तों, चीन ने। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने किस देश में बच्चों की मौत के बाद भारत निर्मित एक खांसी की दवाइयों पर चेतावनी जारी की है? तो देखिए दोस्तों, डब्ल्यू एच ओ ने जो खांसी की दवा पर उसमें क्या हुआ था, ये एक देश में लगभग मतलब ये आया था कि छियासठ बच्चों की मौत हो गई थी, छियासठ बच्चों की बहुत मौत का मामला था, उसको लेकर के इस पर जो है रिसर्च किया गया और उसके बाद जो है इस पर बैन लगा दिया गया। दोस्तों ये जो देश है वो है आपका गाम्बिया। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। पीएम मोदी ने हाल ही में निम्न में से किस राज्य में स्थित मानगढ़ धाम राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया है? तो देखिए मानगढ़ धाम जो है वो किस राज्य में है ये मैं आपको बताऊंगा। <laughs> इससे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो है बांसवाड़ा ज़िले में है। कहाँ? बांसवाड़ा ज़िले में है। ये काय में? बांसवाड़ा ज़िले में है। और देखिए दोस्तों ये जो है आपका खास क्यों है, इसे गुरु गोविंद गिरी, वहाँ पर क्या था कि ये घटना हुई थी इसमें, ये मतलब 1913 की घटना है, मैं आपको बताना चाहूँगा थोड़ा हिस्ट्री से। ये थे गुरु गोविंद गिरी, गुरु गोविंद गिरी। और यहाँ पर क्या हुआ था, पूर्णिमा के दिन, पूर्णिमा के दिन यहाँ पर जो है, पूर्णिमा के दिन जो है मतलब गुरु गोविंद गिरी के जो भक्त लोग वहाँ पर इकट्ठे हुए थे, उनकी देश और भक्ति दर्शन को ये मतलब गुरु भक्ति और देश, देशभक्ति दोनों का वहाँ पर सम्मेलन रूप था। तो वहाँ पर जो है ये लोग इकट्ठे हुए थे। तो 1913 की घटना है। वहाँ पर एक था कर्नल शटन नाम का, कर्नल शटन, क्या नाम था उसका, कर्नल शटन। उसने क्या किया था, वहाँ पर सभी लोगों को मरवा दिया था। लगभग इसमें 1500 लोग मारे गए थे। यानी कि ये कहा जाए तो ये जलियांवाला बाग कांड से पहले की घटना है और उससे भी भयंकर घटना थी। तो दोस्तों ये जो है ये किसके द्वारा बनवाया गया था मानगढ़ धाम? ये बनवाया गया था गुरु गोविंद सिंह गिरी के द्वारा स्थापना कराई गई थी इसकी। और ये जो है आपका कहाँ है, राजस्थान में है, ये बांसवाड़ा ज़िले में, राजस्थान। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। <laughs> किस राज्य में हाल ही में भारत का पहला पोलिनेटर पार्क बनाया गया है? देखिए पोलिनेटर पार्क जो है ये कहाँ है आपको बताना चाहूँगा। चलिए मैं आपको बताऊँगा। पोलिनेटर पार्क में होता क्या है, ये मधुमक्खी है, तितली है, कीटों की जो है मतलब मधुमक्खी है ना, तितली और कीट जो हैं अन्य प्रकार के, इनकी जो है लगभग पचास से अधिक प्रजातियां वहाँ पर पाई गई हैं। तो इसको जो है पोलिनेटर पार्क घोषित किया गया है। और ये आपका है हल्द्वानी में, हल्द्वानी में। हल्द्वानी कहाँ, कौन से ज़िले में है? नैनीताल ज़िले में है, नैनीताल ज़िले में है। और नैनीताल कहाँ है? उत्तराखंड में। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। किस राज्य में हाल ही में भारत की पहली hot hot air balloon wild life safari शुरू की गई? तो दोस्तों देखिए, ये जो सफारी कहाँ शुरू की गई है ये तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये कहाँ है? बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के अंतर्गत है। ये जो है बांधवगढ़, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में बनाई गई है। और यहाँ पर क्या है, ये अफ्रीका के जंगलों की तरह है, मतलब आप इसमें ऊंचाई से ऊंचाई से पर जा कर के आप जंगली जो जीव जंतु हैं, शेर चीते वगैरह हैं, उनका आनंद ले सकते हैं। तो दोस्तों ये जो बनाई गई है वो मध्य प्रदेश में बनाई गई है। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बनेगा? तो देखिए सबसे बड़ा भारत का हॉकी स्टेडियम कहाँ बनेगा, पहले मैं उसके बारे में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि 2023 में हॉकी विश्व कप जो होने जा रहा है, कब होने जा रहा है? 2023 में हॉकी विश्व कप होने जा रहा है, आपको पता होगा। और इसमें जो है इसकी मेज़बानी कौन करेगा? इसकी मेज़बानी जो करेगा वो करेगा उड़ीसा। कौन करेगा? उड़ीसा करेगा। यहाँ पर जो है इसमें 16 टीमें भाग लेंगी। कितनी? 16 टीमें भाग लेंगी। और टीम डी में भारत होगा, भारत होगा आपका, इंग्लैंड होगा, है ना, इंग्लैंड होगा, वेल्स होगा और स्पेन होगा। ये चार जो हैं टीमें आपकी ग्रुप डी में रहेंगी। चार सोलह टीमें होंगी, चार चार के चार ग्रुप बनेंगे। <clears throat> और दोस्तों ये जो है आपका जो भुवनेश्वर में एक कलिंगा स्टेडियम है और राउरकेला में जो बिरसा मुंडा स्टेडियम है वहाँ पर इन्हें आयोजित किया जाएगा। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि इसकी मेज़बानी जब उड़ीसा करेगा तो ये सबसे बड़ा स्टेडियम कहाँ बन रहा है? उड़ीसा में। चलिए अगले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। हाल ही में जारी ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा इसमें भारत को जो स्थान मिला है वो मिला है, देखिए ये मैं आपको बता दूं, 2020 में, 2020 में तो था आपका 111वां स्थान, और 2021 में जो है 2021 में आपका हो गया ये एक सौ उन्नीसवां स्थान, एक सौ उन्नीसवां स्थान और एक सौ ग्यारहवां स्थान था। अगर आप जाएँ उन ये 2019 में, 2019 में जाएँ तो ये था आपका चौरानवा, यानी कि लगातार जो है ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स में जो है अपना स्थान गिरता जा रहा है। 2019 में चौरानवे नंबर पर थे, 2020 में और खिसक कर 111 पर आ गए, 2021 में 119 पर आ गए। तो यहाँ पर दोस्तों पूछा गया है 2020 का, तो 2020 का कौन सा हुआ? 111वां। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में सरकारी कर्मचारियों को जीन्स टी शर्ट पहनने पर रोक लगाई है? तो सबसे पहले रोक लगाने वाला जो राज्य है वो है महाराष्ट्र। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। हाल ही में जारी 2021 के सुशासन सूचकांक में किस राज्य को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? राजस्थान, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश या गुजरात? तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा इसमें जो शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है वो किसको हुआ है? गुजरात को प्राप्त हुआ है। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। हाल ही में जारी नीति आयोग के वर्ष 2021 के स्वास्थ्य सूचकांक में किस राज्य को शीर्ष स्थान मिला है? तो देखिए ये स्वास्थ्य सूचकांक जो है वो किसके द्वारा जारी किया जाता है? पहले तो आप इसको ध्यान रखिएगा, नीति आयोग। नीति आयोग आप जानते हैं किसका रूपांतरित रूप है? योजना आयोग का। और इसके अध्यक्ष जो होते हैं वो कौन होते हैं? माननीय प्रधानमंत्री जी जो हैं इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। तो दोस्तों ये जो सुशासन सूचकांक में, और सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को। और ये जो है कहाँ किसको मिला है इसमें सूचकांक में शीर्ष स्थान किसको मिला है? दोस्तों ये गुजरात को मिला है, लेकिन इसमें ऑप्शन नहीं है, ये गुजरात को मिला है, ध्यान रखिएगा इसमें ऑप्शन नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर कौन सा होगा? गुजरात। तो ये थे दोस्तों आपके करंट अफेयर्स के क्वेश्चन। वीडियो लगातार बनती रहेंगी करंट अफेयर्स को लेकर के। कुछ अभी क्वेश्चन जो हैं आपके 2022 में बचे हुए हैं, नियुक्ति से संबंधित है, निधन से संबंधित, पुरस्कार से संबंधित, स्पेशल वीडियो अलग अलग बनाए जाएंगे, जिससे कि आपकी ये जो मिसलेनियस के क्वेश्चन हैं, विविध के क्वेश्चन हैं जो इधर उधर से रहते हैं, उनके क्वेश्चन बने हैं। इसके बाद जो है आपके स्पेशली जो हैं निधन, पुरस्कार, नियुक्तियां आदि से संबंधित जो हैं वीडियो बनते रहेंगे। उसके बाद आपकी 2023 की करंट अफेयर्स कंटिन्यू जारी रहेगी। तो दोस्तों लगातार बने रहिए, वीडियो को देखते रहिए, वीडियो का लाभ उठाइए। और अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने आगे आने वाले जितने भी वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों धन्यवाद दोस्तों।